सामने वाला व्यक्ति जूट बोल रहा है इसको पैचान वाले व्यक्ति अगर वो जूट बोल रहा होता है तो बार बार वो व्यक्ति आप से आख नहीं मिला पाता जूट बोल रहा होता है तो व्यक्ति की आख राइट की ओर जाती है उसकी आख आख नहीं मिला पा रहा है तो समझ लेना कि वो जूट बोल बार बार नासिका का परश किया जाता है मतलब उसका ब्लेक पेशर बढ़ रहा है मतलब वो जूट बोलना प्रारम कर दिया है तीसरा छोटी सी बात को भी वो इतना लंबा प्रूफ करकर बता रहा है इतना पुरूप दे कर बता रहा है तो समझ लेना कि चोटी सी बात को भी घुमा फिराकर अगर पुरूप दे कर बता रहा है मतलब बोलो जम्ते बोलो मतलब जूट पक्ता पुरूप दे